Hey guys, welcome back to the new video So guys, इस वीडियो में मैं ड्राइंग करने जा रहा हूँ मा काली की ड्राइंग को So मैं इस रेफरेंस को ड्राइंग करने जा रहा हूँ So इसको मैं ग्रीड मथड से करूँगा So इसके लिए मैं सबसे पहले Edit वाले ओप्शन पे क्लिक करूँगा फिर आप लोग देख सकते हो कैसे grid line बन चुका है And इसको मैं एक screenshot कर लूँगा And अभी मैं उस screenshot वाले picture को open करूँगा And इस पे जो grid line बना है उसको मैं crop कर लूँगा जैसे का आप लोग देख सकते हो मैं चारो साइट से अच्छे से crop कर रहा हूँ And crop करने के बाद मैं इसे save कर लिया So आप लोग देख सकते हो reference के उपर बहुती अच्छा grid line बन चुका है इसे rule of third कहता है So इसी चीज़ को हमें paper के उपर भी करना है So उसके लिए सबसे पहले मैं scale से paper के उपर margin draw कर लूँगा And margin draw करने के बाद मैं चारो तरफ के margin वाले पार्ट को masking tape से अच्छे से board के साथ attach कर लूँगा And अभी मैं एक side के distance को नाप लूँगा So उसे मैं calculator की मदद से 3 से divide कर लूँगा So मैं 27.5 को 3 से divide कर लिया And उसे भी मैं इसके उपर mark कर रहा हूँ And same तरीके से मैं चारो तरफ किया या पर मैं 37 को भी 3 से divide कर लिया So अभी ये सारे mark को हमें join कर लेना है So आप लोग देख सकते हो paper के उपर भी अच्छा एक grid line बन चुका है So और easy करने के लिए मैं इसकी middle वाले box पे भी एक और grid line drawing कर लूँगा मैं इसको भी नाप लेके इसको 3 से divide करके mark कर लूँगा And इसे भी join कर लूँगा मैं So आप लोग देख सकते हो इस पर भी एक अच्छा grid line बन चुका है So reference पर भी हमें same तरीके से करना है So सबसे पहले मैं इस grid वाले picture को ही edit के option पर click कर लूँगा And इसको सिर्फ middle वाले box तक crop करूँगा And इसे screenshot कर लेने के बाद हमारा दोनों picture complete हो जाता है So मैं सबसे पहले middle वाले box से start कर रहा हूँ So मैं eyes से start कर रहा हूँ So आप लोग देख सकते हो मैं अच्छे से देख देख के and reference को observe करके इसको drawing कर रहा हूँ आपको भी same इसी तरह से करना है And आप लोग जितना हो से free hand drawing करने की कोशिश करना Grid method से आप लोगों का improvement नहीं होगा आप लोग जितना free hand drawing करोगे उतना ही आप लोगों का improvement होगा So आप लोग free hand drawing करने की कोशिश करना And इसे avoid करने की कोशिश करना पर accurate drawing दिखाने के लिए मैं आप लोगों को ये तरीका बता रहा हूँ So आप लोग वीडियो को enjoy कीजिए So अभी मैं reference को देख देखके पूरा drawing को करूँगा So सिर्फ middle वाले box को करने के बाद मैं बाकी वाले box को भी कर रहा हूँ इसी तरह एके करके मैं पूरे drawing को complete कर रहा हूँ So आप गाले सेवाले सेखकी वाले मैं लोगों करते हूँ So आप लोगों को झाले सब कर दया हूँ So चूर झाले सेखके मैं गया ज contribute dal क्यूँ nic me आप graph दวยके मैं प्या जो प्या को भी किए So आप रहा ठहा हूँ So आप आप एके मैं ओककार घूछ झाल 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 आप लोग देख सकते हो डिजाइन वाले पार्ट को मैं सिर्व मार्क कर ले रहा हूँ और मैं कलरिंग करने के समय इसको अच्छे से कलर करूंगा आप लोग देख सकते हो ड्राइंग कंबिट हो चुका है आप लोगों को थोड़ा बहुत कुछ सीखने को मिला प्लीस इट लाइक बटन अद दो सब्सक्राइब तो इस चैनल और किस किस टाइप की वीडियो चाहिए और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसे कैसे कलर करते उसे बताऊंगा सो वेट फॉर इट सो मिलते जल्दी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई